हाय, सब बढ़िया है ना? मैं मज़ेदार इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोजेक्ट बनाना चाहती हूँ, लेकिन मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में कुछ नहीं पता। मैं कहाँ से शुरू करूँ?
नमस्ते। कोई टेंशन नहीं, मैं आपकी मदद करूँगी। हम एक टॉय कार बनाएँगे और बिजली, सर्किट और इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में सीखेंगे। क्या कहती हो?
वो हूँ। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ।
तो शुरू करते हैं। चाहे आप एलईडी जलाना चाहते हो या मोटर घुमाना चाहते हो, आपको ऊर्जा के स्रोत की आवश्यकता होती है, जैसे कि सेल या बैटरी। बिल्कुल वैसे जैसे थके होने पर आपको कोई भी काम करने का मन नहीं करता। और एनर्जी के लिए आपको कुछ खाने या पीने की आवश्यकता होती है और फिर आप काम कर सकते हो, जैसे सेल्फी लेना या उड़ना। अगर आपके पास सुपर पावर्स है तो इलेक्ट्रिक सर्किट या विद्युत परिपथ में एनर्जी बैटरी से मिलती है। ये एनर्जी तारों द्वारा सर्किट में ले जाई जाती है। इस एनर्जी का अलग अलग प्रकार से उपयोग किया जा सकता है, जैसे बल्ब जलाना। इस एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। मान लो बैटरी एक पानी से भरी टंकी है। इस टंकी में पाइप लगा दे तो पानी बहने लगेगा। बहते पानी में ऊर्जा होती है और यह ऊर्जा काम कर सकती है। बैटरी पानी के बजाय इलेक्ट्रॉन से भरी टंकी है। इलेक्ट्रॉन एटम के अंदर छोटे कण होते हैं। जब हम बैटरी में तार जोड़ते हैं तो तार में इलेक्ट्रॉन फ्लो करने लगते हैं। इन फ्लोइंग इलेक्ट्रॉन्स में कार्य करने की क्षमता होती है, जैसे बल्ब जलाना या मोटर घुमाना। फ्लोइंग इलेक्ट्रॉन्स को इलेक्ट्रिसिटी या विद्युत कहते हैं, यानी विद्युत प्रवाहित इलेक्ट्रॉन्स की ऊर्जा है। और इलेक्ट्रॉनिक्स की सरल परिभाषा है फ्लोइंग इलेक्ट्रॉन्स का कंट्रोल। एक सर्किट में हम इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को या तो मैकेनिकल स्विच से नियंत्रित कर सकते हैं या हम इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को सेंसर्स जैसे अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से कंट्रोल कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स को एक मज़ेदार ढंग से समझने के लिए हम एक टॉय कार बनाते हैं। इस टॉय कार को हम पहले स्विच से और फिर सेंसर से कंट्रोल करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले क्या मुझे समझा सकती हो कि अब तक तुमने क्या समझा?
ज़रूर, मैं संक्षेप में बताती हूँ। इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह यानी फ्लो को विद्युत या इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स की एक सरल परिभाषा है, इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करना। हम स्विच या सेंसर से इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल कर सकते हैं।
वेरी गुड। अगले वीडियो में हम टिंकरकैड में सरल सर्किट बनाना सीखेंगे।